दोस्तों स्वागत है आपके अपने चैनल Civil Site Visit में। दोस्तों आज का वीडियो काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट होगा क्योंकि आज मैं बताने वाला हूं जो हम सेप्टिक टैंक बनाते हैं। काफी दिनों से आप मैसेज कर रहे थे कि सर सेप्टिक टैंक पे एक वीडियो बनाओ, कितनी हमें उसकी capacity रखें, कितने हिसाब से रखें। तो आज मैं पूरा बताऊंगा कि पांच पर्सन हो गए तो कितने बाई कितने का आपको बनाना है। अगर आपको मीटर में समझ आता है तो वो भी मैं बताऊंगा, अगर फीट में समझ आता है वो भी मैं आपको बताने वाला हूं। काफी इंपॉर्टेंट वीडियो होगी क्योंकि आज पूरा क्लियर करूंगा कि septic tank capacity as per person. अगर आपके घर के चार पर्सन है, पांच पर्सन है, दस है, पंद्रह है, जितने भी बंदे हैं आपके घर के, उनके हिसाब से कितना बड़ा सेप्टिक टैंक आपको बनाना है और क्या क्या चीजें ध्यान देनी है जब भी सेप्टिक टैंक बनाओ। और एक टिप भी दूंगा कि जिससे सेप्टिक टैंक जल्दी फिलअप नहीं होगा। काफी चीजें इस वीडियो में मैं क्लियर करने वाला हूं, कंप्लीट वीडियो देखना। उससे पहले क्या करो, जाके चैनल को सब्सक्राइब कर लो। डेली ऐसी वीडियोस आएंगी जो आपको काफी नॉलेज देंगी। अगर आप टेक्निकल पर्सन हो, नॉन टेक्निकल भी, कोई भी हो, आप इसको सब्सक्राइब कर लो। तो सबसे पहले हम बात करते हैं सेप्टिक टैंक है क्या, दिखता कैसा है। देखो हमारी ये आगे उसकी लेंथ, सेप्टिक टैंक क्या हो गया, जो आपका टॉयलेट से जुड़ा रहता है, जिसमें आपका स्लज इकट्ठा होता है, एफ्लुएंट स्कैम स्कम वगैरह सब उसमें इकट्ठा होता है। मैं उसका सब क्लियर करूंगा। ये आ गई हमारी लेंथ, लेंथ ऐसे हो गई, ये हो गई हमारी ब्रेड्थ सेप्टिक टैंक की। ये उसके दो मैन होल हो गए, ढक्कन हो गए, जिसको हम 600 बाई 600 का बनाएंगे, दो फुट बाई दो फुट का, ठीक है। ये भी हमारा हो गया 600 बाई दो मैन होल होंगे हमारे। फिर ये होगी इनलेट पाइप, इसको आपको रखना है 6 इंच का, मतलब जहां आप बोलो डेढ़ सौ एम एम की आपकी पाइप होनी होनी चाहिए। क्लियर। ये यहां से आपकी जुड़ी होगी किसके साथ, बाथरूम के साथ, टॉयलेट के साथ, यहां ये जुड़ गई। तो यहां से जो भी मटेरियल आएगा इसमें आएगा, मैं आगे बताता हूं क्या है। ये हो गया आउटलेट पाइप जो आपकी सीवर में जाएगी, या यहां से आप टैंक फ्यूचर में खाली करोगे तो ये सब वो हो गया। क्लियर, इतना हो गया। अभी हम बात करते हैं इसकी सेक्शन की। तो हमने एक सेक्शन काट दिया, आपको यहां से ऐसे दिखेगा ये, और इधर से ये आ गया इनलेट, ये वाला सेम इनलेट ये आ गया, यहां से जाएगा, यहां स्लज इकट्ठी होगी। इसके तीन पार्ट बनते हैं, स्लज, इफ्लुएंट और स्कम। ठीक है, इसका मैं सब बताता हूं आपको। यहां से इधर जाता है और एक एक यहां से भी हमने इनलेट रखा होता है, एक मतलब कट आउट रखा होता है, यहां से भी यहां जाता है। तो स्लज यहां इकट्ठा होता रहता है और ये हो गया आउटपुट, जहां से बाहर आप साफ करोगे। ठीक है, अभी इसमें क्या है, जो ये ओवरहेड होता है ये आपको रखना है 300 mm, जहां एक फुट हम उसे बोल लो। फिर आपको ये बताने वाला हूं मैं, अब तब तक जुड़े रहो वीडियो के साथ। आ, फिर हमारी ये ओवरहेड आपको एक फुट रखना ही रखना है, और ये नीचे पाइप कितनी, एक फीट जाने दो नीचे, और ये भी एक से डेढ़ फीट नीचे जाने दो।
और ये इसकी थिकनेस आपको रखनी है इसकी, वो आप रखो या तो आरसीसी बाल बना लो डेढ़ सौ एम एम की, या नौ इंच की ये बाल बना दो, ये वाली, ये वाली। और स्लैब रखो आप 125 एम एम या पांच इंच की। क्लियर? ये हो गया। ये आपकी पार्टीशन बार रहेगी पांच से छह इंच की। इतना आपको क्लियर हो गया कि क्या करना है, कैसे बनाना है, बनाने का क्लियर हो गया। अभी हम निकालते हैं इसकी capacity कितनी रखनी है आपको, इसकी लेंथ कितनी रखनी है, ब्रेड्थ कितनी रखनी है, हाइट कितनी रखनी है, वो मेन मुद्दा है आज हमारा। अकॉर्डिंग स्टैंडर्ड बताऊंगा मैं जो IS code कहते हैं, बाकी हम इसको ही फॉलो करते हैं जब भी हम बनाते हैं। और भी काफी टिप्स मैं लास्ट में दूंगा कि कैसे एक चीज करनी है कि ये जल्दी भरे नहीं। ये आ गया। देखो नॉर्मली जो घर होता है पांच बंदों का बहुत घर रहता है, मतलब पांच बंदे उसमें होते ही होते हैं मस्ट। तो ये जो मैं बताऊंगा एक घर के लिए बता रहा हूँ, कोई कमर्शियल बिल्डिंग नहीं है या रेस्टोरेंट नहीं है या कुछ नहीं है, एक घर है। तो पांच पर्सन का अगर आया तो आपको लेंथ कितनी रखनी है, पहले मीटर में बताऊं मैं तो डेढ़ मीटर आपको उसकी लेंथ रखनी है। ऐसे जो आपका रहेगा डेढ़ मीटर जहां पांच फुट और पांच फुट। देखो मैंने इसमें आ, मीटर मीटर में ये वैल्यू आऊंगी मेरी, फीट में ये लिख दी है। जो ग्रीन पेन से है वो मीटर में है और ये फीट में, कईयों को मीटर में समझ आता है, कईयों को फीट में, तो मैंने कन्वर्ट करके रख दिया। तो लेंथ अगर पांच बंदे हैं तो आपकी लेंथ कितनी रहेगी, डेढ़ मीटर, और आ, फिर पांच फुट हम इसे बोलें, और ब्रेड्थ कितनी रहेगी, ये वाली लंबाई कितनी रहेगी, वो रहेगी पॉइंट सेवन फाइव मीटर या टू पॉइंट, मतलब ढाई फीट आपकी रहेगी। मतलब ऐसे भी पता चल गया, ऐसे पता चल गया। अब निकालनी है उसकी हाइट कितनी रखनी है। देखो वो आप पे डिपेंड है, आप इसके लिए पांच बंदों के लिए एक से एक पॉइंट आठ मीटर तक रख सकते हो, जहां थ्री पॉइंट टू फुट से थ्री पॉइंट एट फुट ये आप पे ये होता है भाई। इसको अगर कोड क्या कहता है, अगर एक साल में आपको उसको साफ करना है तो आपको ये फॉलो करनी है, अगर दो साल में करना है तो आपको ये फॉलो करना है। तो ये हम रख देंगे, उसकी हाइट कितनी है थ्री पॉइंट एट फुट। ये हो गया पांच बंदों के लिए, क्लियर हो गया आपको। अब दूसरा देखो, अगर ये समझ नहीं आया, दूसरा देखो, अगर दस बंदे हैं आपके घर में तो लेंथ कितनी रखनी है, ये वाली जो लेंथ होगी वो कितनी रखनी है, दो मीटर या six point five feet, six point five feet. Clear? दो मीटर रखो या सिक्स पॉइंट फाइव मीटर फुट रखो, एक ही बात है, ये मीटर में या फुट में। फिर इसकी ब्रेड्थ कितनी रखनी है आपको, पॉइंट नाइन मीटर या टू पॉइंट नाइन फुट। इसको नोट करके रख लो, ये काम आएगा काफी ज्यादा। और आपको डेप्थ कितनी रखनी है, एक से दो मीटर तक आप उसकी डेप्थ रख सकते हो, जहां 3.2 फुट से लेकर 6.5 फीट तक उसकी डेप्थ रख सकते हो। ये होगी, इसको नोट करते हो साथ साथ में। अगर आपके घर में है पंद्रह बंदे ये आपको कितनी रखनी है, दो मीटर या 6.5 फीट। ये छह फुट पांच इंच है, ठीक है, ये मैं साथ में लिखा है। और ये आपको रखनी कितनी है, पॉइंट नाइन मीटर या टू पॉइंट नाइन फुट ये वाली। अब इसकी डेप्थ कितनी रखनी है, वो रखनी है आपको 1.3 मीटर से लेके 3.6 तक या 4.2 फीट से लेके 11.8 फीट तक, अगर आपके घर में 15 बंदे हैं। अगर आपके घर में 20 बंदे हैं तो आपको कितनी रखनी है लेंथ, 2.3 मीटर से लेके 2.3 मीटर ऐसे या 7.5 फीट। फिर आपको जो ब्रेड्थ रखनी है वो कितनी रखनी है, 1.1 मीटर या 3.6 फीट। कंफ्यूज मत होना, ये एक ही चीज है, ये मीटर में है और ये फीट में, ये मीटर में है, ये फीट में, तो ये कंफ्यूज मत होना। फिर हम बात करें डेप्थ की, तो 1.3 मीटर से लेके 4.6 मीटर तक, यहाँ ये आपकी कितनी रहेगी, यहाँ तो आप रख सकते हो मिनिमम, देखो जितनी कम रखोगे उतनी जल्दी भरेगा, तो आपको ज्यादा ही रखना है 4.6। इसको अगर कन्वर्ट कर लें 1.3 मीटर कितना होगा, 4.2 फीट से लेके 15.9 फीट तक आपको रखनी है। 50 बंदे आ गए अगर, मतलब 50 बंदों का घर है आपका, तो उसको 4 मीटर ऐसे या तेरह पॉइंट बारह फुट आपको ऐसे रखनी है। और ब्रेड्थ कितनी रखनी है, 1.4 मीटर या 4.5 फुट आपको रखनी है। फिर हम डेप्थ की बात करें तो डेप्थ आपकी रहेगी, ये वाली डेप्थ गहराई उसकी 1.3 मीटर से 11.2 मीटर तक आपको रखनी है। और उसकी फीट में अगर बात करूं 4.2 फीट से लेके 36 फीट तक आप उसकी डेप्थ रख सकते हो। ये आपको मैं ऊपर से दिखा देता हूं, इसको वीडियो पास करके आप नोट भी कर सकते हो। तो ये आपको क्लियर हो गया कि 5 बंदे हो, 10 बंदे हो, 15 बंदे हो, 20 बंदे हो, जितने भी हो, आपको लेंथ ब्रेड्थ हाइट रखोगे तो वो आपका ये मतलब कम से कम 3 से 4 साल निकाल देंगे वो, ठीक है। एक टिप और मैं आपको देता हूं, यहां तो जो आउटलेट है, जो इफ्लुएंट होता है, स्लज नीचे बैठ जाएगी, पानी जो होगा वो आप सीवर लाइन में लाइन डाल दो सीधी। यहाँ क्या करो, ये जो नीचे फर्श होता है ना, इसको पोरस बनाओ। पोरस बनाओगे अगर, इसका रिस्क रहता है, लेकिन पोरस बनाओगे तो जो एफ्लुएंट होगा, पानी होगा, वो नीचे बह जाएगा और सिर्फ स्लज स्लज उसको टाइम लगता है भरने में। लेकिन इसके इर्द गिर्द कुछ पानी का सोर्स नहीं होना चाहिए, पीने वाला पानी नहीं होना चाहिए, तो वो नीचे नीचे जाता रहेगा पोरस, थोड़ा थोड़ा पानी, तो ये टैंक आपका स्लोली स्लोली भरेगा। जहां आप ये आउटलेट जो आउटपुट पाइप होती है, जो म्यूनिसिपल की सीवर लाइन होती है, उसमें डाल दो, उसमें पानी चला जाएगा, बाकी स्लज इकट्ठी होती जाएगी, तो टाइम भी आपका काफी निकल जाएगा। अगर हम इस ये फॉलो करके अगर अपना टैंक बनाते हैं सीवर लाइन, तो आपके मिनिमम, और जो मैंने वो टिप्स बताई फॉलो कर देंगी, 5 से 10 साल आपके निकल आएंगे। कोड तो कहता है 2 साल के लिए होता है, लेकिन 5 से 10 साल निकल आएंगे, थोड़ा उसमें प्रिकॉशन लेके आपको करना है। आई होप आपको समझ आ गया होगा कि सेप्टिक टैंक की पर बंदे की कैपेसिटी के हिसाब से आपको कैसे कितनी लेंथ ब्रेड्थ हाइट रखनी है, तो आप उसको अच्छे से कर दोगे। और ये टिप फॉलो कर देना, 9 इंच की दीवार या जो भी है। और इसके रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन आएगा ना, कमेंट करना, मैं उसको जरूर क्लियर करूंगा। बाकी चैनल को प्लीज सब्सक्राइब कर लो। थैंक यू गाइस, और वीडियो लाइक करना अगर पसंद आई होगी। Thank you so much.